दोस्तो केके इंटेरियर के एक नई वीडियो में आपका स्वागता आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा जो बिना प्लास्तर की दिवार होती है उस पर PVC वोल पैनल कैसे लगा जाता है और ये लोंग लाइफ है या नहीं इसके बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में तो दोस्तों वीडियो के अंतक बने रहा ना ताकि आपको पूरा समझ आ जाए सबसे पहले मैं आपको दिखा पा रहा हूँ वो वाला एरिया जहां पर PVC वोल पैनल नहीं लगा हुआ और इनिट की जो दिवार है वो डिरेक्ट आपको दिखाई दे रही है उसके बाद चलते हैं इंस्टोलेशन की तरफ यहां पर देखिए देखिए मसीन से पेच लगाए जा रहे हैं यहां पर डिरेक्ट पेच और पैनल की इंस्टोलेशन कर रहे हैं और देखिए इंस्टोलेशन अगर मैं दिखाऊ हूँ आपको यह देख सकते हैं हर 10-15 इंच के बाद एक पेच लगाया जा रहा है बिल्कुल अच्छे से इसकी इंस्टोलेशन की जा रही है अब चलते हैं उस वाले एरिये की तरफ जहां पर हम पीवीसी वोल पैनल लगा चुके हैं तो यह देखिए इधर आ जाते हैं यह वाला वो एरिय यह देखिए यह पूरी की पूरी दिवार जो देखि लंबी है तो यह पर पीवीसी वोल पैनल हमारा लग चुका है यह वाला क्योंद देखि लिया कि बिना पलस्तर की दिवार आथ वहां पर अभी पैनल लगने बाइगि है और इंस्टोलेशन की बात करें तो यह पैनल के अंदर पेज लगाई जा रहे हैं हर 10-15 इंच के बाद और ये देखिए हर 10-15 इंच के बाद इसके इंस्टोलेशन है जो बिल्कुल अच्छे से की जा रही है बात करते हैं पैनल दिखा देता हूं आपको ये देखिए ये 10 फुट का पूरा लंबा पैनल इधर से दि जाती है उसके बाद इस दिवार पर इसको इंस्टोल किया जाता है तो दोस्तों ये है इंस्टोलेशन का प्रोसेस अगर इससे डिलेटिव आपको कुछ और जानकारी चाहिए तो आप हमें कोल कीजिए डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाता है वहां से जाकर आप ह इससे डिलेटिव अगर आपको पूरी जानकारी आपको देंगे कि इसके बेनिफिट और बेनिफिट क्या है और इसकी हानी क्या है वैसे मैं अगर आपको वीडियो में दो बिता सकता हूँ इसकी अगर लोंग लाइफ की बात करें तो पंदरा से बीच साल ये अराम से निकल जाती है और अगर तूट फूट से आपको थोड़ा सा बचा के रखना होता है इसको अगर आप लगाते हो तो बहुत ही अच्छी लाइफ इसकी निकाल देता है ये तो इससे अलग कुछ और जानने के लिए आप हमें कॉल कीजिए तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कंसेप्ट के साथ